Hello guys, welcome to my channel. आज हम ब्लैक कलर के सूट की कटिंग करेंगे। ये एम्ब्रॉयडरी है, इसके फ्रंट के ऊपर बहुत सुंदर कढ़ाई है और इसकी लेंथ मुझे चाहिए फोर्टी इंच। ज़्यादा ही थी तो फिर मैंने नीचे से वो पाइपिंग रेड वाली निकाल कर ना ऊपर को घेरा फोल्ड कर दिया था, फिर लेंथ पूरी हो गई थी। और मैंने सीधा सीधा कट कर दिया है। अब नेक लाइन को बिल्कुल सेट कर लेंगे। लाइन के ऊपर लाइन आनी चाहिए। इसे डबल फोल्ड कर लिया है फ्रंट के पल्ले को। अब इसकी मार्क मार्किंग करेंगे। ये छः इंच लिया है तीरा और नीचे को लिया है साढ़े छः इंच। और इनकी बस्ट थी बयालीस इंच, चौथा भाग हो गया साढ़े दस इंच। दो इंच पर सीधा निशान, आठ पर कमर का और पंद्रह इंच पर हिप का निशान। और कमर थी इनकी अठतीस इंच, चौथा भाग साढ़े नौ और हिप है बयालीस इंच, चौथा भाग साढ़े दस इंच। और इनको आपस में मिला लेना है। और घेरा भी इनका हिप के अकॉर्डिंग ही रखना है। साढ़े दस इंच पर निशान लगाकर सीधा निशान लगा लूँगी ऊपर तक। जितनी हिप होती है उतना ही घेरा होता है, ज़्यादा हो सकता है थोड़ा तो कम नहीं होता इससे। और दो इंच और एक इंच पर निशान लगाकर दो बार गुलाई डाल दी है आर्म होल की। और दो दो इंच का मार्जिन लिया है बस्ट से, कमर से और यहाँ से हिप के पास डेढ़ इंच का। और इसे आपस में मिला देना है। और इसके ऊपर प्लेट नहीं डालने, ये भी उन्हीं का सूट है जो मैंने पीछे सूट कट किया था ना, ग्रीन कलर का, उन्हीं का है, दो सूट इकट्ठे देकर गए थे। और प्लेट नहीं डालनी, अभी लेकर नहीं गए, आपको बताऊंगी मैं कि फिटिंग परफेक्ट आ गई एक बार में ही तो। बहुत खुशी होती है, अगर रिपेयर आ जाए तो बहुत परेशानी हो जाती है। वैसे जो नाप देकर गए हैं उसी के अकॉर्डिंग ही स्टिच करो तो ज़्यादा कंप्लीट नहीं आती कपड़े की। और ये बैक साइड के लिए भी कपड़ा फोल्ड कर लूँगी, बारह बारह इंच ही फोल्ड करना है मुझे। साढ़े दस था ना, साढ़े ग्यारह और साढ़े बारह, तेरह इंच फोल्ड करूँगी कपड़े को। दो ढाई इंच एक्स्ट्रा फोल्ड करना होता है। कपड़ा फोल्ड करके ऊपर फ्रंट वाला पल्ला रख दिया है और थोड़ा सा नीचे मैंने एक्स्ट्रा रखा है बैक साइड का। कुछ इसमें से डेढ़ इंच बच जाएगा और उसमें से भी तो दोनों का घेरा फोल्ड करना है तरपाई के लिए। और ऊपर से एक तीरा कट करके आर्म होल दो इंच का ही कट करना है, बाद में हम फ्रंट वाले का एक इंच वाला कट कर देंगे। और ये बैक साइड वाला पल्ला भी कट हो गया है। ऊपर से कंधे डाउन करने हैं आधा इंच, ढाई इंच गले का छोड़कर ना नेक जहाँ बनता है वो छोड़कर सीधा सीधा बाकी कंधे डाउन करने होते हैं। और ये आगे की काट भी डाल दी है एक इंच वाली। तो सेंटर में कट लगा दिया। यहाँ पर भी मैं बुकरम का नेक बनाऊंगी क्योंकि डीप नेक है उनका, आठ इंच उनको चाहिए तो फिर बुकरम का ही नेक लगा दूंगी। दूसरी साइड पर भी फिटिंग का निशान ले लेंगे थप थपा कर और इसे डार्क कर लेंगे। बहुत ही अच्छी कढ़ाई है, पक्की वाली हो रखी है, लेकिन उन्होंने डीप नेक मांगा है ना, जैसे साढ़े सात इंच, तो ये बिल्कुल फ्लावर के पास आ गया था नेक, तो बाकी की एम्ब्रॉयडरी कट हो गई थी। ऐसे कढ़ाई वाले नेक होना तो फिर बोट नेक बनाना चाहिए ताकि थोड़ी एम्ब्रॉयडरी बच जाए। बाकी के कपड़े को सीधा करके इसमें से स्लीव भी निकालनी है और सलवार की भी कटिंग करनी है। तो पहले सलवार ही कट कर लूँगी, बाकी जो स्लीव है ना वो आड़ी ही बनी थी क्योंकि कपड़े की लंबाई इतनी नहीं थी।
ये सारा कपड़ा मैं डबल फोल्ड कर लूँगी तो इसमें से सलवार बन जाएगी और जो बैक साइड के पल्ले के आगे कपड़ा बचा है वहाँ से हम बाजू निकालेंगे। तो इसे मैंने डबल फोल्ड करके रख लिया है। अब इसकी सलवार थी इनकी सैंतीस इंच। पहुँचा छः इंच था तो मैंने छः इंच फोल्ड कर लिया है इसको, कपड़े को। तो सैंतीस इंच सलवार है, सैंतीस में तीन इंच बढ़ाकर हो गए चालीस चालीस में से आठ कम करके बत्तीस इंच। तो बत्तीस का निशान लगा लिया है और दो इंच आगे को बढ़ा लूँगी। तो पीछे की साइड में चेक कर रही थी कि कुंदे बच रहे हैं कि नहीं, साढ़े दस ग्यारह इंच होना चाहिए, पीछे कपड़ा तो पूरा पूरा ही था। तो कपड़े की लंबाई देखिए कितनी कम होती है, बस सूट की लेंथ निकाली है, वो भी थोड़ी ठीक ठीक थी, ज़्यादा लंबा सूट नहीं उन्होंने मांगा था। जैसे आजकल पैंतालीस चौतालीस इंच मांगते हैं ना तो फिर सलवार बिल्कुल सिंपल बननी थी, कपड़ा बहुत ही कम है इसमें। चार, साढ़े चार मीटर होगा, पाँच मीटर नहीं था। छोटे छोटे कट लगा देने हैं जहाँ से पल्ले फोल्ड किए हैं और इसको ऊपर रख कर तो ये चार कुंदे हो गए, दो पल्ले सांझे हो जाएँगे तो इसको भी कट कर देंगे। बेल्ट का कपड़ा भी नहीं बचा पीछे से तो वो भी मैं सूट के जो फ्रंट वाला पल्ला है ना, वहाँ से निकाल लूँगी और जो बैक वाला पल्ला है, वहाँ से हम स्लीव निकालेंगे। ऊपर आधा आधा इंच कपड़ा बचा था, उसे कट करके सीधा कर देना है। तो ये सलवार कंप्लीट हो गई हमारी, अब बेल्ट निकालनी है और बाजू, ये हमारे फ्रंट में से बचा था कपड़ा, यहाँ से बेल्ट निकालूँगी। बेल्ट की चौड़ाई आठ इंच रखती हूँ और जो लंबाई होती है ना, जो हमारी हिप होती है, उसका आधा करके उसमें चार इंच बढ़ा देते हैं। इनकी हिप थी बयालीस इंच, उसका आधा हो गया इक्कीस और इस इक्कीस में चार बढ़ाकर पच्चीस इंच। पच्चीस इंच लंबी और आठ इंच चौड़ी चाहिए। थोड़ा सा छोटा मोटा कपड़ा था तो लेकिन मैंने कट कर दी है, सिलाइयों में आ जाएगी, थोड़ा सी टेढ़ी मेढ़ी है एक साइड पर। पर कपड़ा ही इतना है ना, वो फ्रंट में से बचा था, ये बैक साइड में बचा है, यहाँ से स्लीव निकालेंगे और पोंछे के लिए भी कपड़ा चाहिए होता है, नेक के ऊपर लगाने के लिए भी तो सूट का कपड़ा बिल्कुल पूरा पूरा है। साढ़े पाँच इंच इनको बाजू चाहिए थी, शुक्र है हाफ़ ही बोल कर गई अगर पौनी बोलते तो नहीं बननी थी बाजू। साढ़े सात इंच लूँगी लंबाई में और चौड़ाई में कपड़ा जो है वो मैंने पूरा ही रख लिया है, दस इंच तो होना ही चाहिए, दस इंच था कपड़ा। तो ये साढ़े सात इंच कट कर लिया है, नीचे से साढ़े तीन इंच का निशान लगाकर गुलाई डाल देनी है, मोरी अंदाजे से डालकर। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना। Thanks for watching.